हाय फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि बहुत सारे लोगों के क्वेरीज रहती है कि सर प्लांट को किस प्रकार, किस सॉइल में और कैसे उसकी देखरेख करें, इस पे भी वीडियो बनाएं। तो दोस्तों, यह जो अभी वीडियो हमने जो बनाया है वह एक सोशल वर्क के तहत हमारे एरिया में एक टेंपल है राधा कृष्ण का, तो उसका सौंदर्यीकरण मंदिर के साथ साथ पेड़ पौधे भी वहाँ पर लगाए जाते हैं। तो जनरली ऐसे पौधे लगाइएगा कि जो बहुत सालों तक, लगभग समझो पचास से सौ या सौ से ऊपर सालों तक आपको वहाँ ऑक्सीजन दे। तो ऐसे पेड़ों का वृक्षारोपण करने से, और साथ ही साथ अगर से मल्टीपर्पज़ हो कि फल का वृक्ष हो, जैसे आम का, मैंने आपको बता चुका हूँ, देसी आम का अगर से हाइब्रिड वेराइटी का हाइब्रिड करके या तो देसी गुठली का ही अगर से आप पेड़ लगाते हैं तो सौ साल से ऊपर, एक डेढ़ सौ साल तक उसकी उम्र होती है। उसके लिए स्पेस भी बहुत लगता है। तो ऐसे बड़े पौधों पौधों को अगर से आप लगाते हैं तो छाया की छाया भी होती है, लकड़ी भी मिलती है आपको और फल भी मिलता है, तो और पर्यावरण का संरक्षण भी होता है। तो उसी के अंतर्गत यहाँ हमने मंदिर में यहाँ पर लोगों के दृष्टिकोण से पूजा भी होती है, ऐसे पेड़ों को हमने यहाँ पर लगाया है। तो इसी दौर में मैं आपको बता चुका हूँ कि कोई भी पौधा अगर से सीरियसली आप और आपको ऐसा लगता है कि सही में पौधा बचना चाहिए और पौधे का ग्रोथ होना चाहिए, आ, सिर्फ फोटो सेशन के लिए यहाँ ना हो, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जब भी ऐसा कोई पिट्स या गड्ढा खोदते हैं तो वहाँ गड्ढा लगभग कम से कम, वैसे तो मैं तो आपको आम के बागान के लिए, आम के पेड़ लगाने के लिए मैं एक मीटर बाय एक मीटर बाय एक मीटर, यानी एक मीटर लंबा, एक मीटर चौड़ा और एक मीटर गहरा, इस प्रकार मैं आपको इसका डेप्थ बताया था, यानी साइज बताया था पिट्स का। और वह एक मीटर बाय एक मीटर अगर खोदते हैं तो उसकी पूरी मिट्टी निकालने के बाद में अंदर में बी एच सी पाउडर या वाइट एंट के लिए लिक्विड मिलता है हार्डवेयर में, मैंने उसका वीडियो भी डाल चुका है अपने यूट्यूब चैनल की, भाई दीमक जो है वाइट एंट जिसे कहते हैं, उधई भी कहते हैं मराठी में, तो इनके लिए क्या इलाज किया था, तो बी एच सी पाउडर पिट खोदने के बाद उसकी दीवारों को और नीचे बी एच सी पाउडर लगभग जैसे एक बाय एक मीटर का गड्ढा है तो लगभग आधा आ, किलो या एक किलो पाउडर पूरा मार दीजिएगा, वर्ड हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ऐसे साइड में पूरा चारों ओर। उसके बाद में जो मिट्टी निकलती है जो पिट्स क्या पिट के अंदर से या गड्ढे के अंदर से, उसमें आप जैसे फिफ्टी परसेंट मिट्टी या नहीं वहाँ की मिट्टी आधी लेने का और आधा अपना खाद लेने का, और दोनों को मिक्स करने के बाद गोबर खाद हो या वर्मी कंपोस्ट हो, उसे मिक्स करने के बाद में उस खड्डे को आप भर दीजिएगा दोस्तों। और उसके बाद में आप उसे सुपर फास्फेट भी डाल सकते हैं बड़े इसमें जम कम से कम दो चार किलो आप सुपर फॉस्फेट मिक्स कर सकते हैं और लगभग आधा किलो आप यूरिया मिक्स करके पूरा पीट भर सकते हैं। तो वो आम के लिए मैं बता चुका था। एक बार अगर से खड्डा भर दिया आपने तो दोस्तों आपको देखने की गरज नहीं है, पौधा पाँच फीट दस फीट का भी हो जाएगा। तो थोड़ा एन पी के आपको उसके ऊपर मारना है। तो यहाँ हम लोग यहाँ दो बाय दो फीट का गड्ढा खोदे हैं हमने। यहाँ पर यहाँ का मट्टी निकालने के बाद में मैंने अपने ही घर से वर्मी कंपोस्ट एक घम एक घमेला लगभग यानी पाँच से छः किलो नीचे डाल दिया है मिट्टी में मिक्स करके। और उसके बाद में यहाँ पर हमने पौधे की झिल्ली Polythene कैसे फाड़ने की, तो पौधे का Polythene से ब्लेड से मार देने का और ब्लेड से हल्के से निकालना ताकि रूट सॉइल से अलग ना हो। तो इस प्रकार इस इसमें मैंने दो पौधे लगाए हैं। एक कदम का है आ, जो कि यानी कृष्ण भगवान के जो भी मंदिर है वहाँ पर लगाए जाते जनरली, और एक बरगद का लगाया। तो बरगद का पेड़ आ, आ, भी उसका लाइफ भी बहुत है बरगद का, कम से कम लगभग सौ साल तो डेफिनेटली चल जाता है। तो इसको देखिएगा, दोनों पैकेट को हमने झिल्ली Polythene निकाल दिया और जैसे कि वैसे बिल्कुल सेप में जैसी मट्टी ढीली ना हो उस प्रकार रख दिया और बाजू में हमने मिट्टी भर दी। उसके बाद में जो अपन ने जो पौधा जिस मिट्टी में वहाँ प्रेशर नहीं देने का, जो साइड की जो जितनी मिट्टी आप डाल रहे हैं उसे लात से या तो हाथ से या तो लकड़ी से धुम्मस कीजिए, कॉम्पैक्ट करने का, ठोकने का। लेकिन जहाँ पर आपका पॉकेट रखा हुआ है विदाउट Polythene उसे नहीं ठोकने का, क्योंकि वहाँ ठोकोगे तो आप फैल जाएगा। तो जितना बाजू से आप सॉइल भरते हैं उसे एकदम कॉम्प्रेस कीजिएगा, पैर से खुंदवा दीजिएगा ताकि वह पूरी मिट्टी एकदम कॉम्पैक्ट हो जाएगी। वैसा करके पूरा पहले चारों तरफ से एक कर देने का, पॉकेट पे प्रेशर नहीं देने का, बाजू की जो जितनी मिट्टी है उसे प्रेशर करके धुम्मस टाइप का उसमें प्रेशर देके आप उसे कॉम्पैक्ट कर देने का, टाइट कर देने का। उसके बाद में जो साइड का पोर्शन है वहाँ नाली नुमा पोर्शन चाहिए पूरा इन सर्कल, यानी सर्कल में पूरा पेड़ के आसपास का जो पोर्शन देखिएगा इस प्रकार का ऐसा सर्कल बनाने का और बीच के पोर्शन पे पूरी मट्टी चढ़ा देने की, यानी ये कोन टाइप का जो अपन सिलेंड्रिकल कोन कहते हैं, कोन टाइप का जो आइसक्रीम खाते हैं उसका उल्टा वाला कोन टाइप का ऐसा पूरी मिट्टी ऊपर पौधे तक चढ़ा दीजिएगा। तो इससे क्या होगा कि देखिएगा यहाँ चारों तरफ एक क्वेरी बन गई। फिर आप एक बार पानी मार दीजिएगा और पानी मार के थोड़ा सा लकड़ी से या ईंटे से पीट दीजिएगा ताकि वहाँ जम जाए। तो इस प्रकार धीरे धीरे पानी मार के ऐसा पीट देने का। तो जो पाल है सर्कुलर जो तुम्हारा बंड बन गया है इस पेड़ के आसपास, और जो डीप पोर्शन की जो सर्कुलर जो अपने केरी बन गई है तो उस केरी में पानी डाल दीजिएगा। तो यहाँ लगभग आप यहाँ पर जब तक वहाँ पूरा लगभग दो बकेट पानी, दो से तीन बकेट पानी जब तक वहाँ पूरा खींच नहीं लेती मिट्टी, तब तक आप दो से तीन बकेट पानी डाल दीजिएगा। तो यहाँ पूरा ऑलरेडी आपने पैर से उसको टाइट कर दिया, कॉम्पैक्ट कर दिया है, वहाँ खींच लेगा और पूरी टोटल मट्टी एकदम डैम्प डंप हो जाएगी, सेट हो जाएगी पूरी। उसके बाद में आप इस पेड़ से दूरी पर एक फीट दूरी पर, एक एक फीट सर्कल सर्कल में एक एक फीट दूरी पर आप तीन से चार बाम्बू या कोई भी लकड़ी, जैसे पाँच फीट लकड़ी हाइट की लकड़ी गड़ा दीजिएगा इस प्रकार इसे। और गड़ाने के बाद में आप उसको लगभग पाँच से छः फीट लंबी चाहिए लकड़ियाँ। और यहाँ पर आप जाली, प्लास्टिक की जाली हो या यहाँ जो तार की जो जालियाँ मिलती है, वहाँ तार की जालियाँ, प्लास्टिक की जालियाँ लगभग छः फीट तक आप कस लीजिएगा। कम से कम पाँच से छः फीट डेफिनेटली कस लीजिएगा। यहाँ इसलिए कि अगर से इस प्रकार अगर से आपने रेनी सीजन में अगर से कोई भी पौधा अगर से लगा तो दोस्तों मैं शर्त के साथ कहना, मैं कॉन्फिडेंशियल कहना चाहता हूँ कि इस प्रकार अगर टाइटली तार से अगर अगर से चार कोने पर चार बाम्बू वगैरह या प्लास्टिक इस प्रकार अगर से कस दिया आपने टॉप तक, तो दोस्तों यहाँ कोई भी जानवर खाएगा नहीं। और यह पौधा डेफिनेटली जो बरगद का हो या ये कदम का है, कदम का तो पौधा वैसे इतना स्पीड होता है इसका कि अभी ये एक साल में लगभग छः फीट ऊपर हो जाएगा। एक बार पौधा दोस्तों पाँच से छः फीट ऊंचा हो गया तो आपका ग्रोथ बहुत अच्छा हो जाता है और उसके बाद कोई भी जानवर इसे खाएगा नहीं है, ख्याल में रखिएगा। तो इस प्रकार आपको मेहनत करने की, एक बार मेहनत कर दिए, पौधा पाँच से छः फीट का हाइट का हो गया, यानी आपका इसका केयर लेने का कोई गरज नहीं। एक साल तक आप पानी डाल दीजिए, इसकी जड़ें इतनी अंदर चले जाएगी, ऑलरेडी आप दो से तीन फीट का गड्ढा है आपका। उसके बाद में नेक्स्ट ईयर आपको देखने की गरज नहीं, सिर्फ उनाले में इसे आप दो तीन महीने पानी डाल दीजिएगा। तो दोस्तों इस प्रकार पर्यावरण का संरक्षण हम कर सकते हैं।